हाय गाइस, मेरे पास तीन हाईली पॉपुलर कॉम्पैक्ट फोन्स है। iPhone 16 है, Samsung Galaxy S24 और Pixel 9। और मुझे ना अच्छे से जानना था कि इन तीनों में से टेक्निकली देखा जाए तो किसका camera सबसे स्ट्रॉन्ग है। और क्योंकि TechBar अवार्ड्स भी आने वाले थे तो मुझे लगा पता होना चाहिए कि एग्जैक्टली में इन तीन फोन का camera पूरे स्मार्टफोन वर्ल्ड में कहां पर स्टैंड करता है। तो इन तीनों फोन में से बेस्ट camera टेस्ट करने के लिए आप आज देखना, मैंने बहुत कमाल की टेस्टिंग करी है, जहां पर एक्सट्रीम HDR test किया मैंने, बहुत डिफरेंट कंडीशन मैंने पोर्ट्रेट फोटोज चेक करी, लो लाइट की भी डिफरेंट टेस्टिंग थी, और चीजों को और बेटर तरीके से समझने के लिए मैंने जो है वीडियोस भी ऐड करी है। तो ये जो है बहुत टेक्निकल कंपैरिजन होने वाला है और इस वीडियो से मुझे ऐसा लगता है कि आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो स्टार्ट करने से पहले, मेरा नाम है संचित, चैनल का नाम है TechBar. मैं आप लोगों का टेक खरीदने एक्सपीरियंस बेटर करना चाहता हूं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर लो, साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना। अच्छा गाइस, कुछ अलग अलग सिनेरियो में आपको फोटोज दिखाऊंगा, बट उससे पहले एक चीज जो आपको समझनी ही पड़ेगी कि हो सकता है आपको कोई फोटो देखने में पर्सनली बेटर लग रही हो और मैं किसी और फोटो को बेटर बता रहा हूँ। उसके पीछे रीजन पता क्या है? मैं आज टेक्निकली जज करके बताने वाला हूं कि कौन सा camera ज्यादा स्ट्रांग है। टेक्निकली स्ट्रांग होना कैमरे का और आई कैची होना फोटो का, दोनों में डिफरेंस रहता है। और मैं बहुत सारी फोटोज दिखाने वाला हूं, तो आप खुद भी जज बन सकते हो और मेरी बातों को भी कंसिडर करके चल सकते हो। तो सबसे बेसिक सिनेरियो से स्टार्ट करते हैं, जो कि है डे लाइट फोटोज। अब देखो भाई, डे लाइट फोटोज के अंदर ना सबसे इंपॉर्टेंट टेक्निकल चीज जो सबको नोटिस करनी चाहिए वो होती है HDR। वैसे HDR की फुल फॉर्म जो है हाई डायनेमिक रेंज रहती है, बट इसको ईजी वर्ड्स में समझो। देखो ये जो सीन है ना, इसको HDR वाला सीन बोला जाता है। इसके पीछे रीजन ये है क्योंकि बैकग्राउंड में जो है बहुत ब्राइट लाइट है और जो मेन सब्जेक्ट है फोटो का उस पे ना कम लाइट आ रही है। तो यहाँ पर ना फोन को दिक्कत होती है प्रोसेसिंग करने में, क्योंकि डार्क एरियाज में भी डिटेल लेकर आनी है और बैकग्राउंड में बहुत ज्यादा ब्राइट लाइट है तो उसको भी मैनेज करना है। तो अगर फोन इन दोनों चीजों को ठीक से मैनेज कर देता ना, डार्क एरियाज को भी और ब्राइट एरियाज को भी, इसको अच्छा HDR बोलते हैं। अब कुछ ऐसी फोटोज दिखाता हूँ तीनों फोन से जिससे आप HDR खुद भी जज कर सकते हो और मैं भी बताता हूँ। और ये जो आप ट्री वाली फोटो देख रहे हो ना, इसके अंदर देखो Samsung क्या कर रहा है ना, ज्यादा ब्राइट कर रहा है। ग्राउंड की तरफ देखो, डार्कर एरियाज देखो, हर एक चीज को ब्राइट कर दिया Samsung ने। अब सब चीजों को ब्राइट कर देना भी ना बहुत बैलेंस्ड अप्रोच नहीं बोली जाती। अब है ना पिक्सल की फोटो को देखो, पिक्सल ने ना ब्राइट एरियाज और डार्क एरियाज को बहुत अच्छे बैलेंस तरीके से मैनेज करके चला है। मतलब जो ओवरऑल एक्सपोजर या ब्राइटनेस है ना वो राइट अमाउंट की है, इसको एक्यूरेट HDR बोल देते हैं। वेयर is iPhone को देखो, एक नेचुरल अप्रोच है ये, बट ट्रीज के अराउंड देखोगे ना iPhone में तो I think जो शेडो है डार्क एरियाज को बेटर तरीके से मैनेज किया जा सकता था। और अब इस लेक की फोटो देखो, बिल्कुल सेम बात है कि यहाँ पर पिक्सल ने बिल्कुल बैलेंस अप्रोच ली है, iPhone ने बहुत नेचुरल लुक दी है और Samsung की शेडो रिटेंशन सबसे बेस्ट है। बट जब आउटडोर फोटोज की बात करते हैं तो HDR के बाद ना थोड़ा वाइट बैलेंस भी मैटर करता है। वाइट बैलेंस का मतलब होता है, अभी आप जो वीडियो देख रहे हो ना, मेरे पीछे जो वॉल है वो एक्चुअली में व्हाइट है, वो व्हाइट लगनी चाहिए। देखो अगर मैं अभी चाहूँ व्हाइट बैलेंस खराब कर सकता हूँ, आपको सब कुछ येलो दिखेगा, और अगर मैं चाहूँ सब कुछ कूल टोन की तरफ ले जाना मैं वो भी कर सकता हूँ। I think आप पॉइंट समझ गए ना, वाइट बैलेंस क्या होता है कि एक राइट अमाउंट का ब्लू टोन होना चाहिए और राइट अमाउंट की येलो टोन भी इंपॉर्टेंट है, दोनों चीजें। और अब ये वाली फोटो देखो फ्लावर की, यहाँ पर पिक्सल ने HDR तो अच्छा रखा है बट फोटो में ना लाइफ फील नहीं हो रही क्योंकि येलो टोन मिसिंग है, जो कि Samsung में येलो टोन आपको दिख रही होगी। खैर यहाँ पर iPhone ने कुछ इंटरेस्टिंग रिजल्ट दे दिया कि बहुत ज्यादा ब्राइट कर दी फोटो, जो कि सही नहीं है, बट फिर iPhone की डिटेल ठीक है तो पिक्सल को विनर बोला जा सकता है। बट सेम टाइम पे मैं ये भी एग्री करता हूँ कि लोगों को Samsung आई कैची लग रही है क्योंकि काफी वाइब्रेंट रहती है ना फोटोज। बट जो मैंने अभी आउटडोर शॉट्स की बात करी है इसमें तो नॉर्मल HDR की रिक्वायरमेंट थी। कुछ फोटोज ऐसी होती है जो बहुत कॉम्प्लिकेटेड सीन होता है, उसके अंदर ना काफी टफ HDR की नीड पड़ जाती है। यहां से हमें पता लगेगा कि रियल HDR winner कौन है। और इस चीज का बेस्ट एग्जांपल ये वाली फोटो है जहां पर गोकू के जस्ट बैकग्राउंड में ही सन है। इसका मतलब इस एक्शन फिगर पे कुछ खास लाइट आ नहीं रही होगी जितनी बैकग्राउंड में ब्राइट लाइट है। और मैं 100% श्योर हूं यहाँ पर बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा कि Samsung ने तो बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर दिया है, बट ऐसा नहीं है। Samsung जस्ट वाइब्रेंट फोटोज खींचता है तो वो टेक्निकली राइट नहीं होता हमेशा। I think technically देखा जाए तो यहाँ पर iPhone ने एक्सीलेंट परफॉर्म किया है क्योंकि iPhone ने एकदम रियलिटी दिखाई है और क्योंकि बैकग्राउंड में सन भी है तो एक येलो टोन होनी चाहिए ना, वो भी iPhone में। और मैं रिक्वेस्ट करूंगा एक चीज आप याद रखना कि कैसे पिक्सल ने जो एक पर्पल टिंट लिया है, स्पेसिफिकली स्काई की तरफ देखना। अब मैं एकदम से फोटो चेंज कर रहा हूं, एक्शन फिगर की जगह ह्यूमन को सब्जेक्ट रखते हैं। यहाँ पर भी पिक्सल की सेम प्रॉब्लम है कि उसने पर्पल कर दिया है पूरे सीन को, जो कि ह्यूमन सब्जेक्ट को अच्छा नहीं दिखा रहा है। इनफैक्ट Samsung को भी अगर टेक्निकली जज करा जाए तो यहाँ पर पर्पल फ्लेयर आ रहा है जो कि टेक्निकली गलत चीज है। जबकि iPhone की बात करें तो यहाँ पर बहुत अच्छे रिजल्ट्स है और जब गोकू की फोटो भी मैंने आप लोग को दिखाई थी वहां पर भी iPhone ने अच्छा परफॉर्म किया था। इसका मतलब क्लियर है कि अगर कॉम्प्लिकेटेड लाइटिंग भी होती है ना और आगे ह्यूमन सब्जेक्ट है, वहां पर iPhone बहुत अच्छा परफॉर्म कर जाएगा। बट अगर फोटो में लैंडस्केप रहता है ना कि जहां पर सन है, ट्री है या फिर इन जनरल नेचर है, वहां पर हो सकता है कि iPhone बेस्ट ना परफॉर्म करे। जैसे कि हमने पहले वाले टेस्ट में देखा था कि लैंडस्केप में पिक्सल टेक्निकली बेस्ट परफॉर्म करता है। अब आउटडोर फोटोज के बाद सबसे ज्यादा लोग जो प्रेफर करते हैं वो रहते हैं पोर्ट्रेट्स। तो पोर्ट्रेट है ना, मैंने कंप्लीटली डिफरेंट सेक्शन रखा है, मैं आपको वन बाय वन दिखाता हूँ फोटोज। और जब भी पोर्ट्रेट्स की बात होती है तो भाई टेलीफोटो लेंस बहुत मैटर करता है और यहाँ पर एडवांटेज Samsung के पास है इस एक्स्ट्रा कैमरे का। I mean Samsung में जो 10 मेगापिक्सल का 3x telephoto lens मिलता है ना, ये एक्स्ट्रा डिटेल ऑब्वियसली लेकर आया। और मैं बिना किसी डाउट के कह सकता हूँ कि Samsung बहुत ज्यादा अच्छा परफॉर्म कर जाता है यार टेलीफोटो में। मैं यहाँ पर सिर्फ शार्पनेस से डिटेल की बात नहीं कर रहा हूँ, अगर आप बैकग्राउंड ब्लर, एज डिटेक्शन को बहुत ध्यान से देखो तो वो Samsung की बहुत ज्यादा अच्छी है। बट फिर सेकंड नंबर पे iPhone आता है जिसने अच्छा परफॉर्म किया है। बस iPhone में कमी ये है क्योंकि डिजिटल जूम कर रहा है ना, तो यहाँ पर डिटेल की कमी तो रहती है। बट सबसे बड़ी प्रॉब्लम पिक्सल के अंदर है, क्योंकि पिक्सल फोन्स में ना एक कांस्टेंट प्रॉब्लम रही है कि ये एज डिटेक्शन अच्छे से नहीं कर पाते, जो कि आपको मैं जूम कर कर दिखाता हूँ। यहाँ पर भी थोड़ा सा फेल हुआ है। मैं फोटो चेंज कर कर भी दिखाता हूँ आपको। यहाँ पर फिर से जो है बहुत बेकार दिखेगी पिक्सल की एज डिटेक्शन, इसको कटआउट निकालना नहीं आता। वेयर iPhone की बात करूं तो कलर्स इसने बहुत अच्छे प्रोसेस करे हैं, बट फिर से वो डिटेल थोड़ी सी मिसिंग है। खैर यहाँ पर Samsung ने डिटेल सबसे अच्छी निकाली है, शार्पनेस भी सबसे अच्छी है, बट I think photo ना बहुत ज्यादा वाइब्रेंट और पंची हो गई है। मे बी ऐसा भी हो सकता है कि Samsung थोड़ा सा कूल टोन रख ले फोटोज का, बट ओवरऑल जब मैंने जज करा ना तो पोर्ट्रेट मोड 3x पे नो डाउट Samsung सबसे अच्छा परफॉर्म करता है। खैर ये थे पोर्ट्रेट मोड की बात, जिसमें बहुत बड़ा रोल रहता है टेलीफोटो लेंस का, जो कि सिर्फ Samsung में है। बट इन तीनों फोन में अल्ट्रा वाइड लेंस मिलता है और बहुत सारी अल्ट्रा वाइड फोटोज देखने के बाद एक चीज तो मेरे नोटिस में आई कि iPhone के अल्ट्रा वाइड से ना थोड़ी ओवर शार्पनेस के साथ आती है फोटो, और ये चीज आपको ना सिर्फ जूम कर कर समझ में आएगी। और Samsung में एक प्रॉब्लम है कि यार वो सिमिलर रिजल्ट नहीं ला पाता, जैसे कि स्पार्क की फोटो में काफी ब्राइट है फोटो, जबकि पिक्सल की बात की जाए तो एक बैलेंस अप्रोच है, ना ही बहुत ब्राइट है ना ही बहुत डार्क। और जैसे ही सीन चेंज होता है, जैसे कि ट्री की फोटो देखो, यहाँ पर फिर से पिक्सल ने बैलेंस अप्रोच रखी है, जबकि Samsung ने डार्कर एरियाज में देखना शेडोज क्रश कर दिया। इसलिए मैं कह रहा था कि Samsung इनकंसिस्टेंट है, लाइक उसका कुछ सिमिलर आउटपुट नहीं आता। और फिर से iPhone की सेम स्टोरी है कि यहाँ पर ओवर शार्पनेस दिखेगी। खैर एक और रीजन है कि पिक्सल अच्छा परफॉर्म क्यों कर रहा है, क्योंकि 48 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है इसका, बाकी सबसे ज्यादा है। और ये चीज पिक्सल को फायदा करती है, जैसे कि टूम की फोटो देखो, यहाँ पर पिक्सल में सबसे ज्यादा डिटेल आई है, लेकिन जो मैंने प्रॉब्लम बताई थी ना पिक्सल के अंदर की व्हाइट बैलेंस छेड़ देता है, वो यहाँ पर भी प्रॉब्लम है। और जैसे कि मैंने कहा था Samsung इनकंसिस्टेंट परफॉर्म करता है, अब देखना सडनली Samsung ने अच्छा परफॉर्म कर दिया, खैर iPhone ने फिर से ओवर शार्पनेस दिखाई है। तो I think मेरे ओपिनियन में टेक्निकली बता रहा हूँ, पिक्सल का अल्ट्रा वाइड सबसे स्ट्रॉन्ग है। खैर अल्ट्रा वाइड लेंस के बाद मुझे लगा कि यार एक हाई रेज वाला टेस्ट भी करना चाहिए, मतलब iPhone जो है पूरा 48 मेगापिक्सल पे फोटो खींच पाता है, इसे हाई रेज फोटो बोल देते हैं। सिमिलरली Samsung भी जो है 50 मेगापिक्सल हाई रेज फोटो खींच पाता है। फिर बाद में मुझे पता लगा कि पिक्सल हाई रेज फोटो खींच ही नहीं पाता। तो मैंने जो है iPhone और Samsung को कंपेयर किया, और इन दोनों को जब मैंने कंपेयर किया, I think Samsung में ना बहुत टाइम से प्रॉब्लम चल रही है, तो Samsung फोन्स में कलर्स बहुत अजीब हो जाते हैं, जो कि यहाँ पर भी दिख रहे हैं। I think high res photos में यहाँ पर iPhone बहुत सही परफॉर्म करता है। बट नेक्स्ट सिनेरियो की बात करूं तो यार लो लाइट फोटोज से ना बहुत कुछ पता लगता है कि camera कितना केपेबल है किसी भी फोन का। और क्योंकि दिवाली का टाइम था तो मैंने ना जनरल फोटोज खींचने की कोशिश करी है, जैसे कि ये फोटो देखो जहां पर साइकिल है और बैकग्राउंड में ब्लू और व्हाइट लाइट है, और मुझे ऐसा लगता है कि लोगों को ना फर्स्ट ग्लैंस में Samsung सबसे अच्छा लग रहा होगा, क्योंकि बहुत पंची कलर्स है ना और बहुत ब्राइट सी फोटो है। बट टेक्निकली बता रहा हूं, मेरे हिसाब से यहाँ पर पिक्सल ने सबसे बेस्ट परफॉर्म किया है। और इसके पीछे रीजन है कि अगर आप फोटो में अपर वाली साइड में व्हाइट एलईडी स्ट्रिप देखोगे और बाकी लाइट्स भी देखोगे तो सबसे बेस्ट तरीके से बैलेंस जो है पिक्सल लेकर आए इन लाइट्स के बीच में। और ये सेम चीज iPhone में देखो कि जो डार्क एरियाज है वो बहुत ज्यादा डार्क कर दी है, और जो एलईडी स्ट्रिप है व्हाइट वाली उसको ओवर ब्राइट कर दिया है, मींस बर्न कर दिया उसको। और ये जितनी भी बातें मैंने बोली है ना, अगर मैं फोटो चेंज भी कर देता हूँ, जैसे कि ये हेलोवीन वाली फोटो है, इसमें भी आपको सेम चीजें फील होगी, वही Samsung ओवर ब्राइट और पंची है।
यहाँ पर भी पिक्सल ने सबसे बैलेंस अप्रोच ली है। फिर से iPhone ने जो है हाईलाइट ठीक से कंट्रोल नहीं किया, बट पिक्सल में ना यार कांस्टेंट एक ही प्रॉब्लम है यार वाइट बैलेंस की। मतलब फॉर सम रीजन पिक्सल जो है ना कूल टोन ली आता है फोटो के अंदर। और ये जो दिए वाली फोटो है ये फिर से एक और एग्जांपल है पिक्सल की प्रॉब्लम का, क्योंकि यहाँ पर iPhone ने बेस्ट परफॉर्म किया है यार। बाकी Samsung में भी कांस्टेंट प्रॉब्लम है कि पर्पल फ्लेयर देखने को मिल जाता है। इनफैक्ट एक और चीज, इस वाली फोटो में जो है ना बहुत अच्छा वाइट बैलेंस iPhone ही लेकर आया है। बाकी दोनों फोन ने जो बैकग्राउंड में डोर है ना उसके कलर ही बदल दिए। खैर तो नॉर्मल फोटोज थी, लैंडस्केप था। अगर मैं ह्यूमन शॉट्स की बात करूं, लाइक पोर्ट्रेट वगैरह लो लाइट में कैसे रहते हैं, फॉर एग्जाम्पल आप ये वाली फोटो देखो, ये मेरे टीम मेंबर की फोटो है, बहुत सारे एलिमेंट है इस फोटो के अंदर। अगर मैं टेक्निकली देखूं ना, I think iPhone ने बेस्ट परफॉर्म किया। और Samsung की बात करूं तो I think काफी आर्टिफिशियल प्रोसेसिंग है यार। और अगर पिक्सल की फोटो को आप टेक्निकली जज करने गए तो अच्छी लगेगी, बट जो पर्पल टिंट आता है ना पिक्सल फोटोज के अंदर वो अच्छी नहीं होती। एक और फोटो देखो आप, अब यहाँ पर iPhone अच्छा परफॉर्म कर देता, बट आपको ये जो कैंडल की रिफ्लेक्शन दिख रही है ना एक तरीके से, ये घोस्टिंग बोली जाती है और ये बहुत पुरानी प्रॉब्लम है आईफोन्स के अंदर। एंड I think इस घोस्टिंग की वजह से फोटो थोड़ी खराब तो हुई है। बट ये जो Samsung यहाँ पर पर्पल फ्लेयरिंग लेकर आया ना, ये सबसे बेकार अप्रोच है यार। तो iPhone और Samsung की फोटो देखने के बाद I think सबसे सही जो है पिक्सल ने परफॉर्म करा है यहाँ पर। बट मैं आपको एक और फोटो दिखाऊंगा, ये बहुत डिफिकल्ट लाइटिंग सिचुएशन है जहां पर बैकग्राउंड में जो है काफी ब्राइट लाइट्स भी दिख रही होगी आपको, और ये मेरे टीम मेंबर ने व्हाइट शर्ट पहनी है, इसको कंट्रोल करना डिफिकल्ट रहता है फोन्स के लिए। तो इन तीनों फोटोज में I think सबसे डार्क Samsung फोटो लेकर आया है। फिर से मैं बोल सकता हूँ पिक्सल ने अच्छा परफॉर्म किया है, टेक्निकली काफी बैलेंस्ड फोटो है, बट फिर से वही व्हाइट बैलेंस की प्रॉब्लम है। और मेरे ओपिनियन में ना सेकंड नंबर पे iPhone है यहाँ पे, क्योंकि वो ठीक ब्राइटनेस लेकर आया है और ठीक शार्पनेस है। तो फिर से टेक्निकली देखा जाए तो यहाँ पर पिक्सल अच्छा परफॉर्म कर जाता है, बस वो व्हाइट बैलेंस की एक कांस्टेंट प्रॉब्लम है। और एक और पैटर्न आपने नोटिस करा, मैंने जितनी भी फोटोज दिखाई है ना, iPhone ने ना बुरा परफॉर्म किया है ना ही सबसे अच्छा। देखा जाए ओवरऑल सिचुएशन में iPhone जो है ना एक रिलायबल फीलिंग दे रहा है। और अब सेल्फीज की बात कर लेते हैं यार, मैं आपको बहुत इजीली बताता हूँ सारी बातें। अगर आप ध्यान से देखो तो पिक्सल जो है ना ओवर प्रोसेस कर रहा है फोटोज को, और कभी कभी ओवर शार्पनेस भी दिख जाएगी। और iPhone की बात करूं तो हो सकता है भाई कभी कभी ये डल फोटोज खींच दे या फिर कम शार्पनेस दिखे फोटोज के अंदर, बट यहाँ पर अकेला Samsung है जो ज्यादातर कंडीशन में बहुत अच्छी फोटोज ला रहा है सेल्फी। मेरे ओपिनियन में Samsung जो है ना टेक्निकली ज्यादा डायनेमिक है, तो I think safely बोला जा सकता है कि Samsung बेस्ट है सेल्फीज में। बट कोई भी कैमरा टेस्ट विदाउट वीडियो के एंड नहीं हो सकता भाई। अगर आप इन सारी वीडियोस को थोड़ा लंबे समय के लिए देखोगे ना, आपको पता लगेगा कि iPhone ना बहुत कंसिस्टेंट है, मतलब बार बार कलर चेंज नहीं कर रहा, स्किन टोन जो है ऊपर नीचे नहीं हो रही, एक्सपोजर जो है ज्यादा बैलेंस तरीके से रहता है, हर तरीके से iPhone जो है ज्यादा बेटर लगता है। और Samsung में देखो थोड़ी हाईलाइट कंट्रोल का इशू दिखेगा। और पिक्सल की बात करूं तो ये स्किन टोन ऑरेंज करते हुए भी दिखेगा और वीडियो थोड़ी सॉफ्ट भी करता है। और I think आपको लो लाइट वीडियो भी देखनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर फिर से iPhone ही सबसे सही परफॉर्म कर रहा है। और यहाँ पर पिक्सल को देखो, जो कुर्ते का कलर है ना वो ठीक से इसने निकाला नहीं, और ना ही लाइट्स ठीक से मैनेज करी। एंड I think Samsung में यार नॉइज काफी ज्यादा है। और फ्रंट वीडियो भी देखी जाए ना तो I think day light में फिर से यार iPhone ही अच्छा परफॉर्म कर रहा है। और लो लाइट में फ्रंट वीडियो की बात करूं तो काफी सरप्राइजिंग था मेरे लिए कि किसी भी फोन ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया है। बट स्टिल मुझे किसी फोन की फ्रंट वीडियो अच्छी बतानी हो तो I think वो पिक्सल की है। बट ओवरऑल देखा जाए तो वीडियो में मेरे हिसाब से iPhone बहुत सुपीरियर है। बट सारी चीजों को अगर सम अप किया जाए ना तो मैंने ये नोटिस किया बहुत सारी फोटोज देखने के बाद कि यार मैं रैंक नंबर 1 ना इन तीनों फोन में से iPhone को ही देना चाहूंगा। इसके पीछे सिंपल सा रीजन है क्योंकि iPhone से जब भी मैं फोटोज खींच रहा था ना, मुझे पता था कैसा आउटपुट आने वाला है, इतना रिलायबल camera है इसका। जबकि पिक्सल और Samsung की बात करें ना तो ये दोनों रैंक नंबर 2 पे बोले जाएंगे, क्योंकि कुछ कुछ कंडीशन में पिक्सल ने बहुत अच्छा परफॉर्म कर लिया और कुछ कंडीशन में Samsung ने अच्छा परफॉर्म कर दिया। और बहुत टेक्निकल होके जज करो ना, हो सकता है कि Samsung और पिक्सल जो है शायद टेक्निकली स्ट्रॉन्ग निकले iPhone के मुकाबले, बट फिर वही प्रॉब्लम है कि हो सकता है कि Samsung इतना बुरा परफॉर्म कर जाए कि आपकी फोटो खराब हो जाए, या फिर पिक्सल इतना बुरा परफॉर्म कर जाए। तो ये जो अनप्रिडिक्टेबल चीज़ है ना Samsung और पिक्सल की, इसीलिए iPhone से मैं इनको ऊपर रैंकिंग फिलहाल नहीं दे रहा हूँ। और क्योंकि iPhone की वीडियो भी बहुत सुपीरियर है तो वो भी एक पॉइंट है जो कंसिडर किया जा सकता है अगर हम लार्जर लेवल पे देखें तो। खैर ये था मेरा ओपिनियन। और मैं सच में एक चीज़ पे बिलीव करता हूँ कि सबका ना फोटोज़ देखने का तरीका अलग रहता है। हो सकता है आपके लिए पिक्सल विनर हो, Samsung विनर हो, या फिर हो सकता है iPhone ही विनर हो। आप कमेंट सेक्शन में बताओ ना आपके हिसाब से किस फ़ोन ने ज़्यादा अच्छा परफॉर्म किया है। मैं सच में आप लोगों के कमेंट्स पढ़ना चाहता हूँ। बाकी हमेशा की तरह बोलूंगा, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक बटन पे क्लिक कर देना, बाकी सब्सक्राइब करके हमारे TechBar आर्मी को ज्वाइन कर लो। हम लोग क्वालिटी बिलीव रखते हैं। अगले मिलते हैं। Thanks for watching, bye bye guys.